विड़मानी बच्चों आज आप लोग उप समुच्चे के बारे में पढ़ेंगे उप समुच्चे क्या होता है इसे हम लोग सबसेट करते हैं सबसेट होता क्या है तो किसी समुच्चे के किसी समुच्चे के एक अवयों या एक से अधिक अवयों को एक साथ लेकर लिखने प कि किसी समुच्चे के कुछ अवयों या सभी अवयों को एक साथ लेकर बनाए गए समुच्चे को उप समुच्चे कहते हैं ठीक है हम लोग लिख दे किसी समुच्चे के कि सभी अवयों या कुछ अवयों को एक साथ लेकर कि अवयों कि अवयों कि अवयों कि अवय बनाया गया समुच्चे पूप समुच्चे कह लाता है अब उपस मुच्चे के कुछ गुड़ी भी होते हैं ठीक है आला उपस मुच्चे ग्यात करने की बिधी तो इसमें कुछ बाते हम लोग ध्यान रखेंगे वहली बात कि किसी भी समुच्चे का उपस मुच्चे फाई जो होता है रिक्त समुच्चे जो रिक्त समुच्चे होता है वह सभी समुच्चे का उपसमुच्चे होता है हमें यहाद ध्यान दिना है कि जो रिक्त समुच्चे होता है वह सभी समुच्चे का उपसमुच्चे होता है तो फाला टापिक हम लोग यहां पर याद कर लेंगे जो दिखते समुच्चे है जिसे हम लोग फाई से दिखा जानते हैं जिसमुच्चे सभी समुच्चेयों का उप समुच्च्च होता है जो दूसरा टापिक है जिसे हम लोग को याद करना है वह टापिक है कि सभी समुच्च्चे स्वयम का पूप समुच्च्च होते हैं सभी समुच्च्चे स्वयम के उप समुच्च्च्च होते हैं तिसरा टापिक है जिसे हम लोग याद करेंगे वह है किसी समुच्च्च्च में यदि यन अवयों हूं समुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् कर्यों के पावर यह पृप समुच्चे के संख्य कर्णा होती तुके पावर है अब से लिग्जामपल हम लोग दिख यहां पर कि दिया रहेगा कि यदी एक बात अध्यान दें आप लो जो उपसमुच्चा होता है उसको कैसे प्रदर्शित करते हैं ठीक है तो उपसमुच्च्च्च को से प्रदर्शित करते हैं यह सबसेट का चिन है ठीक है यह से यहां लिखा है ए सबसेट बी बी सबसेट डी या ए सबसेट सी ठीक हम लोग ऐसे इसको लिखते हैं ठीक है एक जामपल देखे हम लोग या दी कि समुच्च्च्च एक जेकवर्टी हम लिख लेए हम अप्रिंद कि ए टूग कि और हो तो भी कि समुच्च्च्च्च कि एक कि पूप समुच्च्यों को लिखिए तो हम लोग हल में दिया है कि दिया है डिए मैं जो हमको दिया गहीं सोंट यह हमएं का है कि मैं 2 5 तों समुच्यों को लिखने क्या मोग है कि तुम में उच्छें तो सबसे पाम मुच्य वहता हाध डाएंब लिख में फाठो करुसम तो होता है वाव रिखतो समुझ्चा होता फाइव खोता है पीछ फिर किसी एक ऐलिमेंट को लेकर हम लोग रिखेंगे यापर दो पोड़िपीट फिर इस इलिमेंट को लेडेंगे हम लोग पे 3 फिर सब्सक्राइब ले लेगा हम लोग यहां पर है तो तो थ 닉ने इसी प्रकार एकस्व वालाव दीखिया आपर अलिकार यदी आप वियू सोरी यदी समुच्च्च एच उक्वल टू कि ए भी सी ओ तो समुच्च ए के कुल कितने उप समुच्च होंगे अथा उन्हें भी लिखिये कि इस टैप के सब्सक्राइब तो हल में लेंगे हम लोग यहां पर दिया है सेट एज उक्वल टू ए बी सी तो इसमें दो सवाल किया गया है पहला है कि आप समुच्च ए दिया गया है इसमें उप समुच्च्च कि कुल संख्य देनी संख्या होगी संख्या पूछा गया है उसके बाद उन्हें लिखने के लिए भी कहा गया है तो उप समुच्च्च ए में अव्यों की संख्या ढाए का अधियों के संख्या यहन बराबर तो ऑं तो उफ मे उच्चियों की संख्या लिखे हम लोग का फसमुच्च हों की संख्या इसका सुद्ञा को पता है आ कि आज होता है इसमें तीन एलिमंट है एक शाव कर लेंगे तो एक डिक है तो आप कहा गया है पूंट-फूप्समुच्यों को भी लिखिए चिर्ट बसमुच्यों को लिखिए तो इस अंदू तो जो रिक तो समुच्छा 5 होता हो तो सबका होता है इसको लिखती है अब एक element को लीजिए फ़ले single single element a हो गया फिर इस element को लीजिए तो पी हो गया ठीक है फिर इस single element को लीजिए तो यह हमारा एससे हो गया अब दो-दो element लीजिए एबी लीजिए एबी हो गया फिर एक साथ सी ले लिजिए तो फिर बी के साथ सी ले लिजिए कि फेन दिनर ले लिजिए एबी देखेंगे कुल आठ एली में आठ उपसा मुच्छे हो जाएंगे लिए फॉर फाइफ शीक्स सेवेन एट इस प्रकास हम इसको साल्व कर देते हैं